Hello everyone, welcome to Chandra Institute Allahabad. मैं विकास द्विवेदी आप सभी का स्वागत करता हूं। रेलवे की इस क्लास में आज हम TIME एंड WORK पढ़ेंगे। TIME एंड WORK आपके सिलेबस में दिया गया है और किसी भी वनडे एग्जाम को अगर आप देखते हैं तो 1 से 2 प्रश्न TIME एंड WORK से जरूर होता है। हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि हम आपको पूरे बेसिक लेवल से जितने अच्छे क्वेश्चंस आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बन सकते हैं हम आपको प्रोवाइड कर सकें। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं time and work. Time and work को स्टार्ट करने से पहले आपको संबंध जानना होगा कि समय कार्य के बीच संबंध कैसा है। अगर किसी भी आदमी को कोई काम सौंपा जाए और आपसे पूछा जाए कि वह समय कितना लेगा, तो आप मुझे बताइए कि अगर कोई बंदा किसी काम को पूरा करता है तो समय क्या लेगा। समय किन बातों पर डिपेंड करता है, किन बातों को अगर प्रस्तुत किया जाए कि समय निकल जाएगा। तो समय इस बात पे डिपेंड करता है कि बंदे को काम कितना दिया गया है और बंदा उस काम को किस क्षमता से कर रहा है, है ना। एक छोटे से उदाहरण से इस बात को हम समझ सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए किसी बंदे को एक काम दिया गया है एक मकान बनवाने के लिए जिसमें 500 ईंटें लगी गई हैं, है ना, और क्षमता उसकी है कि वो एक दिन में 5 ईंट लगा लेता है, 5 ईंट प्रतिदिन। तो आप देख रहे हैं कि 5 से 5 कट जाएगा, ईंट से ईंट कट जाएगा और दिन घूम के ऊपर चला जाएगा तो आ जाएगा 100 दिन। तो आप यहां से कह सकते हैं कि काम कितना था और उसने प्रतिदिन कितना किया, ये इस बात को डिसाइड करेगा कि उसको TIME कितना लगेगा। तो मैं कह सकता हूं कि किसी भी काम को करने में जो समय लगेगा वो उस काम और क्षमता के बीच का संबंध बताएगा। अगर किसी भी आदमी को पता हो कितना काम करना है और हमें पता हो कि वो डेली कितना काम करता है, तो इन के आधार पे हम ये बता सकते हैं कि उसको समय कितना लगेगा। बात आती है कि क्षमता, यहां से आपने समझा क्षमता क्या है, तो याद रखिएगा क्षमता को कार्य क्षमता भी कहेंगे कि काम को किस क्षमता से क्या करता है, कार्य कुशलता या इंग्लिश में एफिशिएंसी। होती क्या है, एक दिन में किया गया काम, एक दिन में किया गया काम, एक मिनट में किया गया काम, एक सेकंड में किया गया काम, या छोटे शब्दों में कह सकते हैं आप प्रति इकाई में किया गया काम। इसका मतलब अगर मैं आपको ये बताऊं कि मैं 5 दिन में 100 पेज आपको पढ़ा दूंगा, तो 5 दिन में अगर सर जी 100 पेज पढ़ा सकते हैं तो एक दिन में कितना पढ़ाएंगे, 20 पेज। इसका मतलब आप कह सकते हो कि सर की जो कार्य क्षमता है वो 20 पेज प्रतिदिन की है। इसका मतलब सर एक दिन में 20 पेज हमें पढ़ा सकते हैं।
तो याद रखिएगा, एक दिन में, या कोई बताता है एक मिनट में कितना काम करता है, या एक सेकंड में कितना काम करता है, या प्रति इकाई किया गया काम ही क्या होती है, कार्य क्षमता, जिसे कार्य कुशलता कहते हैं, इंग्लिश में एफिशिएंसी। जैसे हर एक चैप्टर का अपना एक कीवर्ड होता है, जैसे प्रॉफिट एंड लॉस में cost price, simple interest, compound interest में प्रिंसिपल, उसी तरह TIME एंड WORK में जितने अच्छे क्वेश्चंस आएंगे उनमें केवल और केवल सवाल डिपेंड करेगा कार्य क्षमता में। इसका मतलब आप खुद बताइए कि अगर एक मजदूर है, उसकी हमें कार्य क्षमता पता है, तो हम इस बात को डिसाइड कर सकते हैं कि कितना काम कितने दिन में वो पूरा कर लेगा, है ना। तो छोटी छोटी बातें हैं जो क्वेश्चन से हम समझेंगे, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। इसी फॉर्मूले से एक बात और आप जान लीजिए कि अगर किसी काम को मुझे जानना है कि काम कितना है, कार्य, तो कार्य किस बात पर डिपेंड करेगा? कार्य इस बात पर डिपेंड करेगा कि कार्य करने में समय कितना लगा और किस क्षमता से उसे किया गया। जैसे अभी आपने देखा कि आपको लग रहा था 100 दिन, है ना, 100 दिन, और आप क्षमता कितनी थी, 5 ईंट प्रति दिन। 5 ईंट प्रति दिन के हिसाब से आप काम कर रहे थे और आपको समय कितना लग रहा था, 100। तो काम कितना होता, दिन से दिन कट जाएगा, 5 गुणे 100 500, और ईंट बच गया वहां पर। तो हम ये बता पाते हैं कि काम कितना हुआ था, 500 ईंटें लगाई गई थी। तो ये छोटी छोटी चीज हैं जो मैं चाहता हूं कि किसी भी चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले आप उसका आधार जान लें। जैसे आपने इतनी बात जान ली, इस बात में इतनी बात है कि अगर आप कोई भी सवाल लगाना चाहें तो इस कॉन्सेप्ट के आधार पर आप सवाल को लगा सकते हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सवाल को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इस वीडियो को आप देखें तो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसे लगी, ठीक है। अच्छी लगी होगी तो आप लाइक करें, शेयर करें, ताकि और लोगों को भी इस कॉन्सेप्ट के बारे में पता चल सके, ठीक है। चलिए आइए फिर टाइप नंबर 1, बिल्कुल फ्रॉम the very basic. हम लोग धीरे धीरे हर क्लास में हर तरह क्वेश्चन बाय क्वेश्चन अपना स्टैंडर्ड बढ़ाएंगे। तब तक के लिए आप ध्यान देंगे यहाँ पर। जैसे पहले किसी भी तरह से एक छोटा सा क्वेश्चन लेता हूं ताकि आपको समझा सकूं कि हम करेंगे कैसे, ठीक है। जैसे मान लीजिए क्वेश्चन ए किसी काम को 10 दिन में पूरा करता है, जबकि बी उसी काम को करने में 15 दिन लेता है। तो ए और बी अगर एक साथ काम करेंगे तो कितना समय लगेगा?
बहुत ही आसान सवाल है, बहुत ही आसान सवाल। मुझे पता है कि जैसे ही सवाल आप देखेंगे आप मौखिक इस सवाल का उत्तर दे सकते हैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि यहाँ पर समझाने के लिए जो भी एक आधार है वो आप जानें, जिससे बड़े बड़े सवालों को भी आप इसकी भांति बड़े आसानी से कर सकें। ठीक है, तो ए किसी काम को 10 दिन में पूरा करता है जबकि बी उसी काम को 15 दिन में करता है, तो ए और बी मिलकर उस काम को कितने समय में पूरा करेंगे। अगर हम अपने समय की बात करें, बचपन में जो हमने पढ़ा वो किस तरह से, तो पहले एक बार बेसिक की बात कर ली जाती है। 10 दिन में ए एक काम करता है, तो हम मान लेते हैं कि माना यहाँ पर जो काम है बचपन से मानते आ रहे हैं, माना एक काम, माना एक काम है ना। तो 10 दिन में ए पूरा काम करता है और पूरा काम है कितना, एक काम। तो आप मुझे बताइए 10 दिन में पूरा काम एक काम है जो ए करता है, तो एक दिन में कितना करेगा, एक दिन में करेगा ए, कम काम कम के लिए भाग, तो 1/10 काम। और आप जानते हैं एक दिन में किया गया काम ही क्या होती है, कार्य क्षमता। तो यहां से हमने ए की कार्य क्षमता निकाल ली कि ए एक दिन में कितना करता है, 1/10 काम। इसी तरह अगर मैं बात करूंगा बी की, तो 15 दिन में बी पूरा काम कर लेता है और पूरा काम हमने कितना लिया है, एक काम। तो एक दिन में बी कितना करेगा, कम काम कम के लिए भाग, तो 1/15 काम। और एक दिन में जो काम होगा वही बी की कार्यक्षमता होगी। तो यहां से हमने बता दिया कि बी की कार्यक्षमता कितनी है, 1/15 काम। तो आप मुझे बताइए, सवाल में पूछ रहा है कि ए और बी उस काम को पूरा करने में कितना समय लेंगे। तो अभी आपने मुझे ये बताया कि समय किस बात पे डिपेंड करता है। समय इस बात पे डिपेंड करता है कि काम कितना हुआ और जो उस काम को पूरा कर रहा है उन्होंने किस क्षमता से काम को पूरा किया। तो आप मुझे बताइए कि ए और बी एक साथ काम करेंगे तो ए कितना करेगा एक दिन में, 1/10, और बी एक दिन में कितना करेगा, 1/15। 10 और 15 का लासा 30, यहां आ गया 3, यहां आ गया 2, 5/3 मतलब 1/6। इसका मतलब ए और बी अगर मिलकर काम करेंगे तो एक दिन में कितना काम होगा, 1/6। आपको मुझे बताना है कि ए और बी अगर मिलकर काम करेंगे तो काम पूरा करने में कितना समय लगेगा। समय किस बात पर डिपेंड करता है, काम कितना है, पूरा काम कितना है, और नीचे काम करने वालों की क्षमता। काम पूरा कितना है, हमने माना है एक काम, और क्षमता कितनी है, 1/6 काम। एक से एक कट गया, काम से काम कट गया, 6 जाके ऊपर चपक गया, तो कितना आ गया, 6 दिन।
है ना, और यही आ गया समय। तो आपने देखा कि जिस सवाल को देखते ही आप शायद इसका जवाब दे दिए होंगे, उसको मैंने पूरे बोर्ड भर कर बताया है ना। तो बिल्कुल आप निश्चिंत रहें, आपको इस तरह से एग्जाम में करना नहीं है। ये तो वो बेसिक था, अगर आप इस बात को जानते हैं तो आपको TIME एंड WORK में कोई भी सवाल परेशान नहीं करेगा। हर सवाल आप अपने से बिना पढ़े कर सकते हैं। अब थोड़े से चेंजेस हम इसी में करेंगे। हम क्या कर देंगे, सवाल बहुत जल्द हो जाए, बहुत कम समय में हो जाए, तो ध्यान दीजिएगा। आइए चलिए, आप मुझे बताइए कि जो बचपन से हम मानते आ रहे थे कि माना एक काम, ये एक काम हमने माना है। जहां पर मैथमेटिक्स में आप इस शब्द का इस्तेमाल कर देंगे माना या इंग्लिश में लेट, वहां पर आप उस मान को मानने के लिए स्वतंत्र हैं। आप एक मानिए, चाहे दो मानिए, चाहे तीन मानिए, चाहे चार। आप मुझे बताइए, जैसे यहां पर 1/10 था, 1/15 था, इसको जोड़ना इतना आसान नहीं था, आप मौखिक जोड़ नहीं सकते हैं। कोई कहता है कि नहीं सर मैं मौखिक जोड़ लेता हूं, तो मैं कहूंगा अब आप मौखिक जोड़ के दिखाइए। अब आप खुद प्रयास कर रहे होंगे कि इसको मौखिक जोड़ना बहुत बड़ा अपशगुन है, आप नहीं जोड़ पाएंगे, आपको काफ़ी वक्त लगेगा और काफ़ी पेन कॉपी की मदद से आप समय लेकर ही जवाब दे पाएंगे। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि 10, 15 और 20 को जोड़ लो, तो इसको आप मौखिक जोड़ सकते हैं, इसमें कोई भी बुराई नहीं है। कहने का मतलब छोटा सा कि किसी भी सवाल में अगर भिन्न को हम बनाते हैं तो भिन्न के बनने पे सवाल में कैलकुलेशन भी आ जाती है। और अगर हम रेलवे, SSC या वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे लिए समय बहुत ही ज़रूरी है बचाना। बिना समय बचाए पूरे सवालों को करना और कंपटीशन को निकालना थोड़ा सा मुश्किल है। तो ध्यान देंगे कि हम कोशिश करेंगे कि भिन्नों से हम दूर रहें। अगर कोई मजबूरी है कि भिन्न का बनना स्वाभाविक है, हम नहीं तो दुनिया के लिए स्वाभाविक है, फिर हम भिन्न को हल ही करेंगे। लेकिन अगर कोई तरीका है जिससे भिन्न को हम ना बनाएं और भिन्न को बिना बनाए सरलता से क्वेश्चन हो सकता है, तो हम इस तरह के मौके को जाने नहीं देंगे। जैसे ध्यान देंगे, जैसे माना पूरा काम, पूरा काम क्या माना जाए? मुझे पता है कि ये 10 ही नीचे आ रहा है यहां पर। अगर यहां एक काम, यही वाला आया एक काम, अगर इस एक काम की जगह मैं ऐसी कोई संख्या रखता जो 10 से कट जाती तो ये पूर्णांक बन जाता। लेकिन फिर बात यह कि अगर मैं यहाँ पे 10 रख देता तो 10 से 10 कटा, इसका मतलब अगर 10 दिन में ये पूरा काम 10 काम करता है तो एक दिन में कितना करेगा, एक काम।
फिर बात आती कि 15 दिन में बी पूरा काम करेगा और पूरा काम कितना है 10, तो एक दिन में कितना करेगा 10/15, 5 दूनी 10, 5 तिहाई 15। लेकिन यहां पर क्या बन गई, भिन्न। तो मैंने सोचा कि यहां पर 10 से भाग दे रहे हैं, यहां पर 15 से भाग दे रहे हैं। इसका मतलब कि मुझे एक ऐसी संख्या माननी है जो 10 से भी कट जाए और 15 से कट जाए। 10 से और 15 से ऐसी कौन सी सबसे छोटी संख्या है जो कटेगी, तो वह छोटी संख्या जो दी गई संख्याओं से पूर्णतः विभाजित है, ऐसी संख्या को संख्याओं का लासा कहा जाता है। तो 10 और 15 का लासा 30। तो इसका मतलब अगर मैं पूरा काम 30 मान लूं तो सरलता से मेरा काम बन जाएगा। तो अगर पूरा काम मान लूं मैं कि माना पूरा काम 30 यूनिट, पूरा काम 30 यूनिट, 10 दिन में ए पूरा काम करता है, पूरा काम कितना है 30 यूनिट, तो एक दिन में कितना करेगा कम, कम के लिए भाग, तो 30 बटे में 10 मतलब 3 यूनिट। अगर बी 15 दिन में पूरा काम करता है, पूरा काम कितना है 30 यूनिट, तो एक दिन में कितना करेगा 30 बटे 15 मतलब 2 यूनिट। आप मुझे बताइए कि इतना जहां पर आपने पेन चलाया था अब वो मौखिक कर लेंगे आप कि ए और बी दोनों उतरेंगे तो ए एक दिन में कितना करता है 3, बी एक दिन में कितना करता है 2, दोनों मिलकर करेंगे तो एक दिन में कितना होगा 5 यूनिट। तो आप मुझे बताइए कि ए और बी अगर मिलकर करेंगे तो उन्हें कितना समय लगेगा। समय किस बात पे डिपेंड करता है, काम कितना है, काम कितना माना है हमने 30, और इनकी एफिशिएंसी कितनी है 5, तो 5 6 या 30। तो इस तरह से भी आंसर आ गया 6 दिन, जो कि सवाल का सही उत्तर है और बड़े आसानी से आया। तो आज आपने ये देखा या यह जाना हमने कि हम एलसीएम क्यों लेते हैं। एलसीएम इसीलिए लेते हैं कि सरलता से question with in required time पूरा हो जाए, ठीक है। अब किसी के मन में कि सर अगर यहाँ पर हम एलसीएम ना ले पाते तो क्वेश्चन का उत्तर अब फिक्स हो गया है कि समय कितना है 6। जब आप मानते हैं तो मानने पर आप कोई भी मान को मान सकते हैं। जैसे अगर मैं पूरा काम ले लेता 60, बस लासा ये है कि लासा लेने पर लासा सबसे छोटी संख्या है, सबसे छोटी संख्या है जो 10 से कटेगी और 15 से कटेगी। 30 से छोटी ऐसी कोई भी संख्या नहीं है जो एक समय पर 10 और 15 से कट जाए। अगर आप अब 30 के मल्टीपल में अगर संख्याएं मानते रहते हो तो संख्याएं बड़ी होती जाएंगी, लेकिन उत्तर वही आएगा। जैसे पूरा काम 60 मान लिया तो यहां पर कितना आ गया 60। 10 दिन में एक करता है 60 यूनिट, तो एक दिन में कितना करेगा 60/10 मतलब 6 यूनिट। 15 दिन में बी पूरा काम करता है, कितना करेगा 60 यूनिट, तो एक दिन में कितना करेगा 60/15 मतलब 4 यूनिट।
तो ए और बी अगर दोनों काम पे उतरेंगे तो ए करेगा 6 यूनिट, बी करेगा 4, तो काम कितना होगा 10 यूनिट। तो समय कितना लगेगा, 60 यूनिट टोटल काम है, एक दिन में कितना करते हैं 10, तो समय कितना लगेगा 6। तो आपने देखा कि समय उतना ही आया है ना। तो आइए फिर समझते हैं अब प्रॉपरली कि हमने क्या सीखा, और विश्वास कीजिए कि TIME एंड WORK आपका खत्म हो गया। ध्यान दीजिए कि हमने क्या क्या सीखा। अगर सवाल इस प्रकार का है जो अभी हमने किया कि एक काम को 10 दिन में करता है, बी उसी काम को 15 दिन में करता है। इसका मतलब अगर किसी भी सवाल में अगर हमें काम करने वालों का समय ये दिया ही रहता है, अगर दिया गया है तो उसका हम लासा ले लेंगे। लासा 10 और 15 का लासा 30, जो भी ये लासा आएगा 30 यूनिट, इसे हम क्या मानेंगे, total work, TW total work. तो अगर ए 10 दिन में पूरा काम 30 यूनिट करता है तो एक दिन में कितना करेगा, 30 बटे में 10 मतलब 3 यूनिट। और बी अगर 15 दिन में 30 यूनिट करता है तो एक दिन में 30 बटे 15 मतलब 2 यूनिट, है ना। अगर ए एक दिन में 3 यूनिट करता है, बी 2 दिन में करता है, तो दोनों मिलकर कितना करेंगे, ए करेगा 3, बी करेगा 2, मतलब 5 यूनिट। अगर आपका ये डायग्राम बन गया है इसका मतलब क्वेश्चन हो चुका है, केवल अब उत्तर आपको देना है। तो अगर ए और बी एक दिन में करते हैं 5, तो इनको काम करने को कितना समय लगेगा, पूरा काम है 30, एक दिन में करते हैं 5, तो कितना आ गया 6 दिन। तो ये था हमारा परफेक्ट तरीका जिसे कहते हैं LCM method. दुनिया जानती है LCM method को, इस तरीके से ही हम सारे सवाल करते हैं, बहुत ही आसान सवाल होते हैं। तो अब मैं कोशिश करता हूं कुछ अच्छे सवाल हम लोग करें। बहुत ही आसान सवाल पे हमने एक चीज जानी, अब इस कॉन्सेप्ट का यूज हम बड़े बड़े सवाल में करते हैं। आइए चलिए फिर ध्यान दीजिएगा यहां पर, चलिए ध्यान दीजिएगा। चलिए आप मुझे बताइए, अगर मैं सवाल ऐसा दे दूं कि ए, चलिए हो सकता है कि आपको ये चीज समझ में आ रही हो सर बहुत ही आसान सवाल था, इस सवाल को हम जानते हैं, तो मैं आपका डाउट दूर कर दूं कि वो इजी सवाल पे हमने कॉन्सेप्ट डिस्कस किया है। अगर उस कॉन्सेप्ट को आपने भली भांति अपने दिमाग में उतार लिया तो मैं विश्वास दिलाता हूं कि बड़े बड़े सवाल भी उतनी सरलता से ही हो जाएंगे। बस अपना उत्साह आप बनाए रखिएगा, इंटरेस्टेड होके ध्यान दीजिए यहाँ पर बोर्ड पर।
अगला सवाल है कि ए किसी काम को 6 सही 2/3 दिन में पूरा करता है, जबकि बी उसी काम को 7 सही 1/2 दिन में पूरा करता है। तो ए और बी दोनों मिलकर उस काम को कितने समय में पूरा करेंगे? मैंने आपको कहा था कि TIME एंड WORK का अगर कोई भी क्वेश्चन है तो उसमें TIME जरूर दिया होगा। TIME को एक जगह लिख लीजिए और उनका लासा ले लीजिए, LCM। अब ये भी भिन्न में है, ये भी भिन्न में है, तो पहले तो इस मिश्रित भिन्न को हम भिन्न में बदलेंगे। 6 3 18 2 20, ये हो गया 20/3 और ये 7.5 मतलब 15/2। इसका मुझे एलसीएम लेना है। तो किसी भिन्न का एलसीएम होता है कि अंशों का एलसीएम, हरों का एचसीएफ, लेकिन इतना ही जानकारी हमें जरूरी नहीं है, इतना हमें नहीं पढ़ना है। हम यहां पर एलसीएम इस पर्पस से ले रहे हैं कि हमारी कैलकुलेशन सरल हो जाए। यहां पर जो भी एलसीएम आएगा उसे हम मान रहे हैं। मानने का मतलब है कि हम अपने से स्वतंत्र हैं उस मान को मानने के लिए। और यहां पर हम जो भी मान मानते हैं वो केवल इसीलिए कि ये दोनों जब इससे ये भाग दिए जाएं तो सरलता से कट जाएं। आप मुझे बताइए कि यहां पर जो भी संख्या आएगी तो 20/3 दिन में ए पूरा काम करेगा, मतलब 20/3 दिन में कितना करेगा? इतना काम। तो एक दिन में कितना करेगा? क्वेश्चन बटे में 20/3, 3 तो ऊपर चला जाएगा, बचेगा क्या? 20, मतलब 20 ही इसको काटेगा और नीचे यहां 15 बचेगा तो 15 काटेगा। कहने का मतलब अगर भिन्न में आपके समय दिए गए हैं तो भिन्न में केवल आप अंश का ही एलसीएम लेंगे। तो 20 और 15 का लासा कितना आएगा? 60। तो हमने मान लिया 60 यूनिट आपका टोटल WORK है। तो सवाल अब कुछ बन गया आपका कि ए 20/3 दिन में 60 यूनिट काम करता है, तो एक दिन में कितना करेगा? 60 बटे में 20/3, 60 बटे में 20/3, 20 तिहाई 60, ये 3 घूम के ऊपर जाएगा तो 3 तरीका कितना हो जाएगा? 9 यूनिट। इसी तरह 15/2 दिन में 60 यूनिट करता है बी, तो एक दिन में कितना करेगा? 60 बटे 15/2, 15 चौके 60, ये घूम के ऊपर जाएगा 4 दूनी 8। बड़ी इजीली हमने इसको निकाल लिया। अब कह रहा है ए और बी मिलकर कितने दिन में काम को पूरा करेगा। अगर ए और बी काम पर उतर गए तो ए कितना करता है 9, बी कितना करता है 8, तो 9 8 17 यूनिट काम होगा एक दिन में। एक दिन में करेंगे ए और बी। तो ए और बी अगर इस काम को पूरा कर देंगे तो कितना TIME लेंगे? TIME किस बात पर डिपेंड करता है कि पूरा काम कितना है, कितना है 60 यूनिट, और एक दिन में कितना करते हैं 17, तो यही आपका आंसर आ गया 17 तिहाई 51, 9 60 बटे में 17, तो 3 सही 9/17 दिन में ए और बी मिलकर इस काम को पूरा कर लेंगे, है ना। तो इस तरह के सवाल भी आपके एग्जाम में आते हैं, ध्यान देंगे, ठीक है। आइए फिर आगे बढ़ते हैं।
आइए बहुत अच्छा क्वेश्चन मैं लेता हूं, क्वेश्चन नंबर 3। अपना लेवल हम बढ़ाते हैं और ध्यान दीजिएगा यहां पर मुझे आपकी थोड़ी सी जरूरत होगी समझने के लिए कि आप क्या इस बात को समझ रहे हैं कि नहीं। पूरा प्रॉपर मैं सवाल लिख के देता हूं। ए किसी काम को पूरा करने में, ए किसी काम को पूरा करने में बी और सी द्वारा लिए गए समय के बराबर समय लेता है। यदि ए और बी किसी काम को 10 दिन में और सी उसी काम को 15 दिन में पूरा करते हैं तो बी इस काम को अकेले कितने दिनों में पूरा कर लेगा? आइए, बहुत ही अच्छा सवाल है बिल्कुल, और हम कह सकते हैं कि सवाल का स्टैंडर्ड बहुत अच्छा है। आपको लग रहा होगा पढ़ के, ए को किसी काम को पूरा करने में बी और सी द्वारा लिए गए समय के बराबर समय लगता है। ठीक है, इसका मतलब ए को किसी काम को पूरा करने में जो समय लगता है वह समय बराबर है किसके, जो बी और सी को लगता है। ठीक है, यदि ए और बी किसी काम को 10 दिन में, मतलब ए और बी अगर मिलकर काम करें तो काम को 10 दिन में पूरा कर लेंगे, और सी उसी काम को 15 दिन में कर लेता है, और सी अगर अकेले काम करे तो उसी काम को 15 दिन में पूरा कर लेगा। तो बी इस काम को अकेले कितने दिनों में पूरा कर लेगा? बहुत अच्छा सवाल है, ध्यान दीजिए। तो किस तरह से करेंगे, पहले आप जहां पर भी बैठे हैं, जहां पर भी बैठकर ये वीडियो देख रहे हैं, आपसे मैं यही रिक्वेस्ट करता हूं कि इस सवाल को देखने के बाद वीडियो को पॉज करके पहले आप खुद ट्राई कीजिएगा। अगर आपसे हो गया तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर आपने प्रयास किया हुआ है। आप जब मुझे देखेंगे सवाल को हल करते हुए तो बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। तो चलिए सॉल्यूशन पे फोकस करते हैं। आप मुझे बताइए समय बराबर है, किसका समय बराबर है? समय बी द्वारा लिया गया ए द्वारा, ए का समय बराबर है किसके? बी प्लस सी का समय, है ना। ए का समय और बी का समय बराबर है। आप मुझे बताइए अगर दोनों का समय बराबर है, है ना, मान लीजिए कि सर भी 5 दिन में पूरा सिलेबस पूरा करते हैं और स्टूडेंट भी 5 दिन में सिलेबस पूरा करते हैं। इसका मतलब सर भी 5 दिन में सिलेबस पूरा पढ़ा रहे हैं और बच्चे भी 5 दिन में सिलेबस पूरा बना रहे हैं। तो आप मुझे बताइए, तो क्या सर ने एक दिन में जो काम किया होगा वो बराबर होगा स्टूडेंट जो एक दिन में काम पूरा किया होगा, है ना? आप इस बात से समझिए कि अगर दो किसी भी आदमियों को काम पूरा करने में एक ही समय लग रहा है तो उनकी कार्यक्षमता भी बराबर होगी। अगर आप इस एग्जाम्पल से नहीं समझ पा रहे हैं तो आप मुझे बताइए कि अगर सर 5 दिन में 500 पेज पढ़ लेते हैं, स्टूडेंट भी 5 दिन में 500 पेज पढ़ लेते हैं, इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि सर को पूरी किताब पढ़ने में जो समय लग रहा है वही समय स्टूडेंट भी ले रहे हैं। तो अगर सर 5 दिन में 500 पेज पढ़ रहे थे तो एक दिन में सर कितना पढ़ रहे थे? 100 पेज। स्टूडेंट भी 5 दिन में 500 पेज पढ़ रहे थे तो एक दिन में कितना पढ़ रहे थे? 100 पेज। और एक दिन में जो पढ़ा जाएगा वही कार्यक्षमता होगी, एक दिन में जो भी कंप्लीट किया जाएगा वही इफिशियंसी कहलाएगी। तो यहां से एक बात आपने समझी कि अगर ए का समय बी और सी का समय बराबर है तो ए की कार्यक्षमता बराबर होगी, ए की कार्यक्षमता बराबर होगी किसके? बी और सी की कार्यक्षमता के। इस बात को आपको समझना होगा। अगर ये बात आप समझ गए तो सवाल को अब हल होने में ज्यादा समय नहीं लगेगा। ध्यान देंगे, यहां पर आपसे पूछा गया है, आपको दिया गया है प्रश्न में कि ए और बी किसी काम को 10 दिन में और सी अकेले इस काम को 15 दिन में पूरा कर लेते हैं। 10 और 15 का मैं एलसीएम लूंगा, कितना आएगा? 10 और 15 का एलसीएम 30 यूनिट।
ये हो गया टोटल वर्क। अगर ए और बी मिलकर 10 दिन में 30 यूनिट करते हैं तो एक दिन में कितना करेंगे? 3 यूनिट। और सी 15 दिन में पूरा काम खत्म करता है जो कि 30 यूनिट हमने माना है, तो एक दिन में कितना करेगा? 2 यूनिट। आप मुझे बताइए ए बी और सी, अगर ए बी और सी तीनों को मैं काम पे उतार दूं तो एक दिन में कितना काम करेंगे? 3 ए और बी मिलकर करेंगे और सी 2 करेंगे, 3 2 5 यूनिट। मुझे उम्मीद है कि यहां तक आपने भली भांति समझा होगा। तो ए बी और सी तीनों मिलकर एक दिन में कितना करेंगे? 5 यूनिट। आप मुझे बताइए ए की कार्य क्षमता बी और सी की कार्य क्षमता के बराबर है, है ना? अगर ए बी सी एक दिन में 5 यूनिट कर रहे हैं तो मैं कह सकता हूं कि ए की कार्य क्षमता 2.5 यूनिट होगी और बी और सी की भी कितनी होगी? 2.5 यूनिट, है ना? तभी ए एक दिन में कर रहा है 2.5 यूनिट, बी और सी मिलकर कर रहा है 2.5 यूनिट। दोनों अगर मिल जाएं, ए बी और सी मिल जाएं, तो 2.5 ए करेगा, बी और सी 2.5 करेगा, दोनों मिलकर कितना करेंगे? 5 यूनिट। तो वही हमने यहां पे निकाला कि ए बी और सी तीनों मिलकर करें तो एक दिन में कितना करेंगे? 5 यूनिट। आप मुझे बताइए कि सी की कार्य क्षमता कितनी है? 2 यूनिट। तो यहां से बी और सी में अगर सी 2 यूनिट काम करता है और बी और सी 2.5 यूनिट करते हैं तो बचा कितना? 2.5 में 2 यूनिट सी कर रहा था तो बचा आधा यूनिट, वो कौन कर रहा होगा? बी। तो आप मुझे बताइए कि कितने मौखिक रूप से हमने निकाल लिया कि बी की कार्य क्षमता कितनी आ गई? 0.5, मतलब आधी यूनिट। तो सवाल में कह रहा है कि बी को इस काम को पूरा करने में कितना समय लेगा, तो बी द्वारा लिया गया समय, बी द्वारा लिया गया समय, समय इस बात पे डिपेंड करता है काम कितना करना है। आप मुझे बताइए समय कितना था, कार्य कितना था? 30, और बी कितना कर रहा है एक दिन में? 0.5। 0.5 का मतलब है आधा, तो 2 ऊपर चला जाएगा, 30 दूना 60। तो आप मुझे बताइए कि बी ने कितने दिन में काम पूरा किया? आपका जवाब होगा 60 यूनिट। तो आपने देखा कि बहुत ही अच्छा सवाल था, लेकिन हमने इसे वर्बली कर लिया। मैं एक बार फिर इस सवाल को दोहराता हूं। सवाल में दिया था कि ए का जो समय है वो बी और सी के समय के बराबर है। अगर किन्हीं दो का समय बराबर है तो उनके द्वारा किया गया एक दिन का काम भी बराबर होगा। इसका मतलब ए की कार्यक्षमता जो होगी वही बी और सी की कार्यक्षमता होगी। सवाल में दिया गया ए और बी मिलकर 10 दिन में करते हैं, सी उसी काम को 15 दिन में पूरा करता है। 10 और 15 का एलसीएम ले लिया 30 यूनिट। तो ए और बी मिलकर 10 दिन में अगर काम को पूरा करते हैं तो एक दिन में कितना करेंगे? 3 यूनिट। सी 15 दिन में काम को पूरा करता है तो एक दिन में कितना करेगा? 2 यूनिट। ए बी और सी तीनों को अगर काम पे उतार दूं तो ए और बी करेंगे 3 यूनिट और सी करेगा 2, तो तीनों मिलकर 3 2 5 यूनिट काम करेंगे। अब मुझे पता है कि 5 यूनिट तीनों मिलकर एक दिन में करते हैं। अगर इसे आधा करूंगा तो 2.5 यूनिट करेगा ए और बी और सी मिलकर करेंगे 2.5। मुझे पता है कि सी एक दिन में कितना करता है, 2 यूनिट, और बी और सी दोनों मिलकर 2.5 यूनिट करते हैं। तो उस 2.5 में अगर सी ने 2 यूनिट कर लिया तो बी कितना करेगा, आधा यूनिट। जैसे ही बी की कार्यक्षमता निकल के आई तो हमें आंसर भी मिल गया। बी द्वारा लिया गया समय बताना था और समय इस बात पे डिपेंड करता है काम कितना है। काम हमने माना था 30 यूनिट और बी एक दिन में कितना करता है, 0.5, जिसका मान है आधा, तो 30 बटे में आधा मतलब 60 दिन बी को लगेंगे और बी पूरा काम पूरा कर लेगा। ठीक है, तो बहुत ही आसान सवाल थे। चलिए आइए एक और सवाल है जो आप कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 4। इस सवाल को पूरा लिख नहीं रहा हूं, आप समझ सकते हैं। ए, बी और सी तीनों मिलकर किसी काम को 12 दिन में पूरा करते हैं और उसी काम को ए और बी 20 दिन में पूरा करते हैं। तो सी अगर अकेले काम करे तो इस काम को कितने समय में पूरा कर लेगा? चलिए, your time start now. आपको मैं 5 सेकंड देता हूं, इस सवाल का उत्तर दीजिए। आइए, सवाल है कि ए, बी और सी मिलकर किसी काम को 12 दिन में पूरा करते हैं, जबकि ए और बी मिलकर उस काम को 20 दिन में पूरा करते हैं। तो सी उस काम को अकेले कितने समय में पूरा कर लेगा? चलिए, मैंने कहा कि अगर आपको समय दिया गया है, दो समय कम से कम चाहिए हमें एलसीएम लेने के लिए, तो अगर दो समय मिल गए तो मैं तुरंत उन समय को एक तरफ लिख लूंगा और उनका एलसीएम ले लूंगा। 12 और 20 का एलसीएम कितना, 60 यूनिट। जो भी एलसीएम आएगा उसे मैं टोटल काम मान लूंगा। ए बी सी अगर 12 दिन लेते हैं और 60 यूनिट काम करते हैं तो एक दिन में कितना करेंगे, 5 यूनिट। अगर ए और बी मिलकर 20 दिन में 60 यूनिट करते हैं तो एक दिन में कितना करेंगे, 3 यूनिट।
आप मुझे बताइए, अगर ये चार्ट बन गया है इसका मतलब 99% question is over now. Now we have just to find the right answer, है ना। तो आपसे पूछा गया है सी द्वारा लिया गया समय, समय किस बात पे डिपेंड करता है, काम कितना है और जो बंदा कर रहा है उसकी क्षमता क्या है। क्षमता तो मुझे पता ही नहीं है, काम मुझे पता है कि काम मैं ही बनाता हूं। काम कितना है, 60 यूनिट। जैसे ही क्षमता पता चल जाएगी मैं सी का समय बता दूंगा। तो आपने देखा कि पूरे का पूरा समय किस बात पे डिपेंड करता है, क्षमता पे, क्योंकि काम को कहीं ना कहीं हम खुद ही बना देते हैं। तो चलिए आइए फिर निकालते हैं। और ये चार्ट बनने का मतलब है सब कुछ यहीं पर है। ए और बी एक दिन में कितना करते हैं, 3 यूनिट। अगर ए और बी एक दिन में 3 यूनिट करते हैं और ए बी के साथ जब सी को शामिल कर दिया जाए तो काम कितना होता है, 5। 5 में 3 तो कर रहे हैं ए और बी, तो बच कितना रहा है, 2, और लोग कितने बच रहे हैं, 1। इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि बचा हुआ जो काम है 2 यूनिट, वो कौन कर रहा होगा, सी। तो जैसे ही मुझे ये पता चल गया कि क्षमता सी की कितनी है, 2, तो आंसर भी आ गया कितनी, 30 दिन लगेंगे सी को काम को पूरा करने में। मुझे उम्मीद है कि ये बात आप समझ रहे होंगे। तो ये बेसिक सवाल थे जो हमने आज किए, बहुत ही शानदार अच्छे सवाल थे। शुरुआत में हमने एक बहुत आसान सवाल लिया जिससे हमने कॉन्सेप्ट को समझा, और बाद में उस कॉन्सेप्ट से ही आपने देखा कि कितने खूबसूरत सवाल हमने किए। तो ऐसे ही अपने हम सवाल का लेवल हर क्लास में बढ़ते जाएंगे और 3 से 4 क्लास लगेगी हमें पूरा time and work complete करने में। तब तक बने रहिएगा Chandra Institute के साथ, डेली वीडियो देखिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी। पसंद आई होगी तो जरूर उसे लाइक करके जाइएगा। लाइक या डिसलाइक दोनों में एक काम आपको जरूर करना है। चलिए अपना ख्याल रखिएगा। Thank you so much.